Guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Good Vibes के इस न्यूली लॉन्च्ड Compact Powder के बारे में, जो कि है Good Vibes Hydra Glow Matte Compact Powder. जैसा कि हम सब जानते हैं, Good Vibes अपना मेकअप लॉन्च कर रहा है, तो वन बाय वन जैसे जैसे वो प्रोडक्ट्स को लॉन्च करता जा रहा है, मैं उन सब के रिव्यू आपके साथ शेयर करती ही जा रही हूँ। जो जो अभी तक उन्होंने लॉन्च कर दिया है, आ, सबका रिव्यू मैंने आप सबके साथ शेयर कर दिया है। और अब बारी थी इस Compact Powder की, तो मैंने कहा चलो फटाफट से इसका भी रिव्यू शेयर करते हैं, क्योंकि ना गर्मियों में ऑयल को जो हमारे फेस पे मेकअप के बाद एक्सेस ऑयल आता है ना, उसको एब्जॉर्ब करने के लिए ना ये Compact Powder बहुत अच्छे रहते हैं। इनको हम अपने पर्स में कैरी करके साथ में जाते हैं कि भाई जहाँ भी लगे स्वेटिंग हो रही है या मेकअप थोड़ा सा डल पड़ रहा है, वहाँ पे हम Compact Powder से टचअप कर लेते हैं। तो Compact Powder तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और अच्छा और थोड़ी कवरेज वाला हो तो और भी अच्छी बात है। अगर मैं बात करूँ इनके शेड्स रेंज की, तो मैं इनके शेड्स रेंज से थोड़ा सा कंफ्यूज हुई हूँ। ऐसा क्यों हुआ है मैं अभी आपको आगे वीडियो में बताऊँगी। तो पहले आप इसकी पूरी अच्छे से डिटेलिंग देख लो ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रह जाए इस Compact Powder के बारे में। तो आप इसकी पूरी अच्छे से डिटेलिंग जान लो, then मैं आपको इसको अप्लाई करके दिखाती हूँ कि ये कवरेज कितनी देता है या कितनी अच्छी मैट फिनिश आपको देता है, सब कुछ आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो पहले आप डिटेलिंग जान लो, फिर मैं आपको इसको अप्लाई करके दिखाती हूँ।
सो, ये है guys Good Vibes Hydra Glow Matte Compact Powder infused with vitamin E. 349 rupees इसका एमआरपी है guys, but right now Purplle पे इस पे 32% का ऑफ चल रहा है। फोर शेड्स में ब्रांड ने इसको लॉन्च किया है और जो शेड मैंने अपने लिए मंगाया गाइस वो है zero one rich ivory. And guys trust me, जब मैं इस Compact Powder को ऑर्डर कर रही थी मैं इतना कंफ्यूज थी, क्योंकि जो नेम लिखा है उसके अकॉर्डिंग जो कलर दिख रहा था ना प्रोडक्ट का वो बिल्कुल डिफरेंट दिख रहा था। तो नहीं तो मैं अपने लिए जैसे नेचुरल बेज है इस टाइप के शेड मंगाती हूँ, लेकिन क्या हुआ आ, वो बहुत ज़्यादा डार्क दिख रहे थे, तो मैंने आइवरी शेड ऑर्डर किया। एंड आप यकीन मानो, मतलब मुझे लग रहा था आइवरी शेड बहुत ज़्यादा ये वाइटिश वाइटिश लगेगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। सो, मैं इतना ही कहना चाहूँगी, अगर आप फेयर टू मीडियम की कैटेगरी में हो तो आपको यही शेड पिक करना है, क्योंकि जब ये वाला शेड ही मेरी स्किन टोन से मैच कर रहा है तो पता नहीं दूसरे जो शेड्स हैं वो कैसे होंगे, वो तो और भी ज़्यादा डार्क होंगे। तो अभी मैं इसको अपने बेस को सेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। तो गाइस देखो, वैसे तो Compact Powder अच्छा काम कर रहा है, मतलब एकदम जो भी एक्सेस ऑयल है उसको एब्जॉर्ब कर रहा है, बहुत अच्छी मैट फिनिश दे रहा है और ये मेकअप को भी लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, क्योंकि इसको मैं यूज़ कर चुकी हूँ। सो प्रोडक्ट अच्छा है, बस जो प्रॉब्लम मुझे लगी वो लगी शेड्स की। सो, जहाँ तक मैं इस Compact Powder की शेड्स को समझी हूँ, तो अगर आप फेयर टू मीडियम की कैटेगरी के हो तो आपको लेना है ज़ीरो वन Rich Ivory. अगर आप मीडियम स्किन टोन के हो तो आप ज़ीरो टू नेचुरल टैन भी ट्राई कर सकते हो।
अगर आप मीडियम टू डस्की स्किन की टोन के हो, मतलब उस बीच के टोन के हो, तो आप zero three beige buff try कर सकते हो। और अगर आप आ, थोड़ा डस्की स्किन वाले हो तो आप zero four soft sand try कर लेना। तो जो नेम है वो शेड्स को मैच तो नहीं कर रहे, बट जितना मुझे आइडिया लगा मैंने आपको बताया, क्योंकि ये जो Rich Ivory है मेरे अकॉर्डिंग ये थोड़ा वाइटिश होना चाहिए था, बट ये मेरी स्किन टोन के अकॉर्डिंग मैच किया है। सो इसी के अकॉर्डिंग मैं आपको थोड़ा जो भी शेड समझा पा रही हूँ, तो आप ट्राई कर सकते हो। बाकी देखो Compact Powder अच्छा है, बिल्कुल जैसा एक अच्छा Compact Powder काम करता है इसने वैसा ही काम किया है।
सो, जैसा कि आपने देखा गाइस कि Compact Powder तो अच्छा है, इसकी फिनिश अच्छी है, ये कवरेज भी दे रहा है, बहुत अच्छी मैट फिनिश दे रहा है आपको। बट जो प्रॉब्लम हुई वो मुझे हुई इसकी शेड को लेके, मतलब इतना ज़्यादा भी शेड ऑड नहीं है, काम चल जाएगा। बट मैं पर्सनली ना मतलब जो कॉम्पैक्ट के शेड होते हैं वो अपने स्किन टोन से मैचिंग नहीं लेती हूँ। मैं अपने स्किन टोन से एक शेड या दो शेड में उनको लाइटर लेना ही पसंद करती हूँ, क्योंकि ये Compact Powder होते हैं, ये सिर्फ एक बार जब लगते हैं थोड़ी देर बाद सेटल हो जाते हैं आपकी स्किन में। अगर आप ऑलरेडी थोड़ा सा डार्क शेड में कॉम्पैक्ट लगाओगे ना तो वो आपके फाउंडेशन को भी डार्क करेगा, आपके फेस को भी डल दिखाएगा। सो इसी वजह से क्या होता है ना, मैं शेड हमेशा थोड़ा सा लाइट लेने की कोशिश करती हूँ। बट कोई बात नहीं, अभी आया है तो इसको यूज़ तो करेंगे ही। बाकी मैं इसका दूसरा शेड भी मंगा के देखूंगी कि वो शेड कैसा है, क्योंकि शेड्स में मैं <laughs> कंफ्यूज हुई हूँ पहली बार, नेम के अकॉर्डिंग शेड्स जो है मैच नहीं किए हैं। बाकी इसका Purchase Link मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, अगर आपको कॉम्पैक्ट पसंद आया हो तो आप डेफिनेटली इसको चेकआउट कर सकते हो। कॉम्पैक्ट तो अच्छा है, बस आपको आपका शेड सही मिल जाए तो। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। So thank you guys, thanks for watching.